हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका मेरे चैनल पे। आरपीएससी की हर अपडेट के लिए आप बने रहिए मेरे साथ मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं कि आरपीएससी ने जो एग्ज़ाम है आरएस 2018 का, उसको बढ़ा के 28-29 जनवरी कर दिया है। बट ओबीसी कैंडिडेट्स का ये कहना है कि ये जो टाइम है, आ, मतलब फिक्स 45 डेज़ का टाइम दिया गया है, ये टाइम जो है ये प्रॉपर नहीं है, हमें थोड़ा बहुत टाइम और मिलना चाहिए, जैसे कि 2018, 2016 में जो है प्रॉपर टाइम दिया गया था। तो दोस्तों, इससे रिलेटेड <coughs> सॉरी इससे रिलेटेड आज कैंडिडेट्स जो हैं CMO में मुलाकात करेंगे। CMO में मुलाकात करने के बाद ही हमें कुछ पता चलेगा कि ये सीएम क्या आश्वासन देते हैं। CMO और डेप्यूटी सीएम दोनों से मिलेंगे कि क्या आश्वासन देते हैं दोनों। अगर पॉजिटिव आश्वासन देंगे तो होप कि फिर से थोड़ा बहुत टाइम और मिल जाए, बट अपन ये नहीं कह सकते हैं कि वो क्या आश्वासन देंगे। ये वार्ता है सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ वहाँ पे वार्ता करने के लिए ही जाएंगे। जब तक ऑथेंटिक न्यूज़ नहीं आ जाती तब तक अपन कुछ मान नहीं सकते। सिर्फ और सिर्फ वहाँ पे वार्ता करने जाएंगे कि ओबीसी कैंडिडेट्स ये वार्ता करेंगे कि हमें थोड़ा टाइम और मिलना चाहिए, जैसे कि 2016 में हुआ था। फिक्स 45 डेज़ दिए गए हैं, उन उनमें हमारा आधा सिलेबस भी कवर नहीं हो पा रहा है। अब बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी ये वार्ता होने के बाद ही पता चलेगा। जैसे ही वार्ता होती है और जो भी न्यूज़ आएगी, भले पॉजिटिव हो या नेगेटिव, जो भी न्यूज़ आएगी वो मैं आपको शेयर करूंगा, आपको बताऊंगा कि हाँ CMO से बात करने के बाद क्या बात पता चली। फ़िलहाल के लिए यही है कि जो नेक्स्ट मंथ में जो एग्ज़ाम होने वाला है, साथ में स्कूल लेक्चरर का, उस एग्ज़ाम को लेके विरोध है कि उसकी डेट जो है आगे बढ़नी चाहिए। तो साथ में आरएस का भी मुद्दा वहाँ रखेंगे कि आरएस की डेट भी थोड़ी बहुत आगे बढ़नी चाहिए, ताकि जैसे 2016 में टाइम मिला था पढ़ने के लिए, वैसे 2018 में भी टाइम मिले। वैसे 45 डेज़ का टाइम दिया गया है, ये आरपीएससी ऐसे मानती है कि 45 डेज़ इनफ है मेंस की तैयारी करने के लिए, क्योंकि 45 डेज़ का कोई ऐसा रूल बना रखा है। खैर रूल तो जो भी है वो आरपीएससी का है, वो बनाए या तोड़े उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बट फिर भी आ, ये सब जो रूल्स हैं वो आरपीएससी तय करती है कि इस एग्ज़ाम को आगे बढ़ाना है या नहीं। बट फिर भी CMO में बात इसीलिए करने जाएंगे कि ये एग्ज़ाम आगे बढ़े, थोड़ा बहुत टाइम जो है और मिल पाए, एटलीस्ट थ्री मंथ्स तो मिलने चाहिए, ऐसा वो कह रहे हैं। अब आगे बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी ये CMO की वार्ता होने के बाद जो भी आश्वासन होगा, पॉजिटिव या नेगेटिव, वो मैं आपको बता दूंगा। दोस्तों आगे की न्यूज़ के लिए साथ में बने रहिए, देखते हैं क्या होता है क्या नहीं होता है। फ़िलहाल के लिए मैं इतना ही कहूँगा कि जो मेंस की डेट अट्ठाईस उनतीस दे रखी है उसी के हिसाब से आप तैयारी रखें। आगे बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी ये वार्ता होने के बाद जो भी आश्वासन होगा वो मैं आपको अपडेट करता रहूँगा। देखते हैं दोस्तों क्या होता है। Thank you so much.